जैहन्दी स्टुडेंट्स वेलकम बैक अगेन दिस इस दिवाशु पांडे और आज की स्क्लास में हम कॉमन वेल्थ गेम्स से रिलेटेड इंपॉर्टेड इवेंट्स को डिसकस करेंगे आप सभी जानते हों कि हमारी इंडियन आर्म फोर्स के सोल्जर्स ने काफी मेंडल्स भारत को इस कॉमन वेल्थ गेम्स 2022 में जिताए हैं इंडियन आर्मी के ऐसे कौन से सोल्जर्स हैं जिन्होंने ये उपलब्धी भारत के नाम की हैं उनके बारे में आज किस क्लास में हम डिसकस करेंगे तो चलिए शुरूआत करते हैं और सबसे पहले मैं आप सभी को बता द आएंगे इस कोर्स की लिंक निचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है तो आप भी विजिट करिए और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ भी इस कोर्स को आप शेर करते जाएए आप सभी जानते हो कि इस साल यानि की 2022 में UK के बर्मिंगम में Commonwealth Games आपका खेला गया हर च भारत का इस्थान पूरे मेडल टैली में पोर्त था यानि की चौथे नंबर पे हम थे पहले पे आपका Australia था आप सभी जानते हो और इन 61 मेडल्स में भारत के जो 15 मेडल्स आए हैं वो हमारे भारती सेनाओं के द्वारा लाए गए हैं यानि की Indian Army, Indian Air Force और Indian Navy के जो हमारे 15 मेडल्स दिलाए हैं तो वन बाई वन हम सभी forces के athletes के बारे में देखेंगे और जानेंगे की उन्होंने किस आपके category में भारत को कौन सा मेडल्स दिलाया हैं सबसे पहले Indian Army के साथ हम शुरुआत करेंगे Indian Army के 8 athletes ने भारत को gold, silver और bronze आपका दिलाया हैं तो सबसे पहले खिल जर्मी लारिंग गुवा आप सभी इनको जानते हो और भारत को जो दूसरा आपका medal मिला था दूसरा जो आपका medal मिला था वो gold medal था और इसको हमारे weightlifter नायप सुविदार जर्मी के द्वारा भारत को दिलाया गया ये Indian Army में recruit हुए सबसे नए आपके जवान हैं और इन्हो ने इस उपलब्धी को हासिल किया आपके 67 kg के weightlifting men's category में The next one is the हविलदार अचिंता स्विली तो हविलदार अचिंता स्विली भारत के एक weightlifter है और इन्हों ने भी आपका gold medal भारत को दिलाया है 73 kg के weightlifting category में इन्हों ने total 313 kg के weight को lift किया सबसे पहले 143 category और उसके बाद 170 kg की category में और भारत को तीसरा gold medal हविलदार अचिंता के द्वारा जिताये गया था The next athlete of the Indian Army is सुविदार दीपक पुनिया सुविदार दीपक पुनिया एक men's के freestyle wrestler है ये भारती थलसेना में JCU है और इन्हों ने पाकिस्तान के मुहम्मद इनाम को 3 0 से हरा कर पुरुष की 86 kg केटेगरी में भारत को gold दिलाया और इस प्रकार से आपने देखा 3 gold तो ऐसे ही भारती सेना के जवाने को दारा ला दिये गये चौथा gold हमारे सुबेदार अमित फंगल के द्वारा दिलाया गया 51 kg के boxing केटेगरी में he is a boxer और इन्होंने आपके England के कियारन MacDonald को हरा कर इस gold medal को प्राप्त किया तो total 4 आपके gold medals इंडियन आर्मी ने दिलाया है फिर अगला आपका silver medal के कटेगरी में हम जाते हैं इंडियन आर्मी में ही तो नायब सुबिदार अभिनास सैबले तो ये आपके Indian track और field athlete है जिन्होंने 3000 meter की staple chase में भारत को silver medal दिलाया है और इन्होंने 9 वी बार आपका national record set किया है इन्होंने 3000 meter यानि की 3 km का staple chase था उसको 8 minute 11 second इस आपके track race को पूरा किया और इन्होंने भारत को आपका silver medal दिलाया है भारती थल सेना के जवानों ने भारत को 3 आपका bronze medals भी दिलाये हैं तो पहला bronze medal सुबेदार संदीव कुमार ये आपके 10,000 meter race walk की category में इन्होंने भारत को आपका bronze medal दिलाया तीसरे पैदान पर ये रहे आपका पहले नमबर पर Australia के Delkan और फिर आपके Canada के Ivan जो है पहले दूसरे नमबर पर रहे थे और तीसरे नमबर प्राप करके इन्होंने भारत को bronze दिलाया अगला आपका recruit हवलदार दीपक नहरा है जो की आपके एक wrestler है और इन्होंने men's की 97 kg के category में आपका भारत को bronze दिलाया है अगला आपका है सुबेदार मुहमद हसिमुद्दीन सुबेदार मुहमद हसिमुद्दीन एक boxer है और इन्होंने men's की 57 kg के category में semi final में आपका भारत को bronze दिलाया और ऐसा करते हुए जो commonwealth games का 9 दिन था उसमें ये भारत को पलब्धी इनके दौरा दिलाई गई थी अब बढ़ते हैं इंडियन नेवी की तरफ तो इंडियन नेवी ने भारत को total 4 आपके पदत दिलाए हैं जिसमें आपका 2 gold और आपका 1 silver 1 branch शामिल है तो पहला आपका एलडोल से पॉल तो ये 7 अगस को जब आपका शुरुवात हुआ था हमारे इस प्रतियोकता का तो सबसे पहली बार भारत का जो आपका पहला middle था gold medal एलडोल से पॉल की दौरा दिलाया गया और ये करनाटक के एरना कुलंड डिस्टिक्स से आपका आते है जो की एक आपके athlete है और इन्होंने long jump में भारत को gold दिलाया है अगला हमारा है P.O. Navin Malek तो ये भारती wrestler है जिन्होंने 74 kg के men's की freestyle category में भारत को आपका gold medal दिलाया और इन्होंने मुहमत शरीव जो की पाकिस्तानी player थे उनको final में हराते हुए 9-0 से वो भी 9-0 से भारत को gold medal दिलाया अगला है P.O. जुगराज सिंग तो P.O. जुगराज सिंग एक Indian hockey player है और hockey team में इन्हों को silver medal प्राप्थ हुआ है Commonwealth Games 2022 का और last में हमारे आते हैं लवप्रीत सिंग भारती नौ सेना के और भारत के wrestler हैं जिन्होंने men's की 109 kg की category में भारत को आपका bronze पदत दिलाया है के weight को clinch करके ये उपलब्धी हासिल की है इंडियन एर फोर्स की तरफ तो देखिए इंडियन एर फोर्स के द्वारा भारत को total आप 3 medal दिलाये गए हैं जिसमें 2 silver और आपका 1 branch शामिल है विकास ठाकूर, junior warrant officer विकास ठाकूर जो की आपके weight lifter है उन्होंने total 346 kg को weight lift करके men's के 96 kg की category में भारत को आपका silver medal दिलाया और अगले हैं हमारे sergeant abdullah abubakar तो sergeant abdullah abubakar एक आपके long jumper है और इन्होंने 17.02 meter की एक long jump करके भारत को silver medal दिलाया यानि कि इंडियन एर फोर्स से आपके 2 silver medal आ गए और तीसरा आपका bronze medal है इंडियन एर फोर्स का जिसको jwo junior warrant officer guru raja को ने भारत को men's की 61 kg के final में total 269 kg के weight को weight lift करते हुए भारत को आपका bronze medal दिलाया है और इससे पहले वर्ष 2018 में gold coast में जो आपका commonwealth games conduct हुआ था वहाँ पर इन्होंने silver medal clinch किया था अब one by one हम forces के according सभी को cover कर लेते हैं सबसे पहले शुरुवात करते हैं इंडियन आर्मी से तो आप सभी जानते हो कि अब इनास सेबल मैंस की 3000 मीटर की stable chase में इन्होंने इंडियन आर्मी को आपका silver medal आपको दिलाया जर्मी जो की आपके इंडियन आर्मी के soldier हैं उन्होंने मैंस की 67 kg के weight lifting category में भारत को gold दिलाया अंचिता शूली ये भी weight lifter है इंडियन आर्मी के और इन्होंने भारत को gold आप का gold दिलाया है इसके लावा भारती सेना के जो आपके athletes हैं जैसे की दीपक पुनिया wrestler उनके द्वारा भी भारत को आपका gold medal दिलाया गया संदीव कुमार 10,000 के race walk में इन्होंने bronze medal जीता और दीपक नहरा जो wrestler है इंडियन आर्मी के 97 kg की category में इन्होंने भारत को आपका bronze medal ज किये गया है इंडियन नेवी की बात कर लेते हैं तो नवीन मलिक men के 74 kg के wrestling में इनके द्वारा जो है gold भारत को आपका दिलाया गया है लवप्रीत सिंग्स men's 109 kg की weight lifting की category में इन्होंने आपका bronze medal जुगराज सिंग आपका silver medal men's hockey और वहीं एडॉल से पॉल जो के इंडियन न इस आपके Commonwealth Games 2022 में मिला है बात कर लेते हैं इंडियन एर फोर्स की तो इंडियन एर फोर्स के अबदुल्ला अबुबकर जिन्होंने men's के triple jump में आपका silver medal जीता है तो ये silver medal जीतने वाले भी जीता है विकास ठाकुर जो की आपके junior warrant officer है इनके द्वारा भी silver medal जीता गया और वहीं गुरुराज पूजरी ने weight lifter जो है men's के 61 kg की category में इन्होंने भारत को bronze medal दिलाया है तो ये थे भारती सेनाओ के ऐसे हमारे athletes ऐसे players जिन्होंने भारत के नाम को Birmingham 2022 के Commonwealth Games में काफी रोशन भी किया और इनके द्वारा ये सभी पूरुसकार जीत कर लाए गया जिसे कि भा वो fourth position पर था जो की काफी अच्छी बात है और इससे हमें ये पता चलता है कि हमारी जो on forces है वो हमारे athletes का ज़्यादा ध्यान रखती हैं जिससे कि वो अपने objective पर focus करके भारत को आने वाले जितने भी national और international games हैं उसमें उकलब भी वो हासिल कर सकें अपने SSB interview की preparation करने के लिए आप सभी SSB crack exam के one year के online course में आप enroll हो सकते हैं जिसकी link नीचे description box में दी गई है as a student जो हमारे written course में enroll होना चाहते हैं वो सभी NDA, CDS, Eminence, Territorial Army और काफी आपकी courses है वहाँ पर enroll होके अपने तयारी को बहतर आप बना सकेंगे और enroll होने से पहले आप सभी इस warrior 10 code का use करिए जिससे कि आपको 10% का flat discount हमारे सभी courses से मिलेगा और आप घर बैठे affordable price में काफी अच्छी qualitative education ले पाएंगे जैहन and best of luck